तो दोस्तों, welcome to Pearl Recipes. मैं आज शेयर कर रही हूँ व्रत के मालपुए। इसमें ना तो हम बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल करेंगे और ना ही बेकिंग सोडे का। और खाने में इन Vrat Special मालपुओं का टेस्ट तो बस लाजवाब ही होगा। व्रत के अलावा भी आप इन्हें कभी भी बनाकर खा सकते हैं और फ्रिज में ये चार से पाँच दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। मालपुए बनाने के लिए मैंने ये लिया है हंड्रेड ग्राम Paneer. इसको मिक्सी के जार में डालकर ऐसे ही बस रफली तोड़कर डाल देते हैं। इसका क्रीमी टेक्सचर बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके दूध और इसको बिल्कुल फाइन सा ग्राइंड कर लेंगे। ऐसे ही बिल्कुल चिकना पीसना है। एक बोल में ये निकाल भी लेते हैं। मैंने ये एक कप दूध लिया था, बाकी बचा हुआ दूध भी इसमें हम डाल देते हैं। बस ध्यान रखना है कि ये मिक्सचर बिल्कुल क्रीमी कंसिस्टेंसी का हो। इसमें अब हम डाल देंगे एक कप सिंघाड़े का आटा और विस्कर से स्मूथ होने तक फेंटेंगे। इसमें एक भी लम्स नहीं होने चाहिए, केवल लम्स फ्री करना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं फेंटना है। इसमें अब हम ऐड कर देंगे दो चम्मच Desiccated Coconut और अच्छे से मिक्स करेंगे। कोकोनट डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, इसको आप अगर नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। हमें इसमें आधा कप दूध और मिलाना है, तो हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें और मिलाएंगे और फिर कंसिस्टेंसी भी देख लेंगे कि ये बहुत ज़्यादा पतला भी ना हो जाए। मैंने इसमें डेढ़ कप दूध लिया है, इसका मतलब ये है कि ये 300 ml Milk है। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है, हमें ऐसा ही बैटर चाहिए। ये मैं इस बैटर को मैं डाल रही हूँ Kaser वाला पानी। Kaser को मैंने थोड़े से गर्म पानी में भिगो दिया था, इससे इसका कलर बहुत अच्छा आ गया है। ये बैटर बिल्कुल परफेक्ट है। इसको अब हम ढककर आधे घंटे के लिए साइड में रख देंगे। तब तक हम बना लेते हैं इन मालपुओं के लिए चाशनी। पैन में ये एक कप चीनी ले लेते हैं, ग्राम्स में ये 200 ग्राम है। इसमें हम एक कप ही पानी डालेंगे और चलाएंगे। चाशनी बनाते वक्त हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम मीडियम होनी चाहिए। यदि तेज़ गैस पर हम इस चीनी वाले पानी को पकाएंगे तो अक्सर चीनी के कभी-कभी ग्रेनुल्स रह जाते हैं। इसमें भी हम थोड़े से Kaser के धागे डाल देंगे और थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डालकर चलाएंगे। हमें इस चाशनी में कोई तार वगैरह नहीं लाना है, बस हाथ में लेकर देखना है कि ये थोड़ी सी चिपचिपी सी लगे। चीनी के घुलने के बाद ही बस तीन चार मिनट ही हमें इसे और पकाना है। चाशनी बनकर तैयार है। मालपुओं का बैटर भी देख लेते हैं। ये थोड़ा सा फूल सा गया है, मीन्स बिल्कुल परफेक्ट है। ये एक पैन में मैंने ये देसी घी ले लिया है, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। ये घी मीडियम हॉट है, हॉट है, बहुत तेज़ गर्म नहीं है। इसमें हम एक एक चम्मच बैटर डालते जाएंगे। घी में बैटर डालते ही ये अपने आप थोड़ा फैल जाएगा, हमें फैलाने की ज़रूरत नहीं है। एक और भी डाल देते हैं, इसके ऊपर ऊपर भी घी डालते जाएंगे। फ्लेम हमें बिल्कुल मीडियम रखनी है, तभी ये अच्छे से सिकेंगे। यदि पैन छोटा है तो आप एक एक करके भी बना सकते हैं। मालपुए वैसे तो फ्लैट तवे पर ही अच्छे बनते हैं, क्योंकि इसमें अच्छे से फैलने की इनको जगह मिल जाती है। पलट भी देते हैं और ये बिल्कुल अच्छे से सिक गए हैं। पैन में ये स्पेस है तो एक और डाल देते हैं। इसको भी ऐसे ही ऊपर से घी डालकर सेकेंगे। ये काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। इसको एक प्लेट में निकाल भी लेते हैं और भी सभी मालपुए इसी तरह से बना लेंगे। जैसे जैसे मालपुए सिकते जाएंगे वैसे वैसे ही हमें तुरंत गर्म चाशनी में इसको डालना है और चाशनी में डालने के बाद तकरीबन आधे घंटे के लिए ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद ही चाशनी से निकालेंगे, तभी ये अच्छे से रसीले होंगे। आधा घंटा हो गया है। इन सभी मालपुओं को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के भी इसी चाशनी में डालकर ढककर रख देंगे। इतने बैटर से तकरीबन 10 से 12 मालपुए बन गए हैं। अब बारी है इनको सर्व करने की। इसके लिए एक प्लेट में इन क्रेविंग्स से भरे भरपूर मालपुओं को एक प्लेट में रखकर ड्राई फ्रूट्स की गार्निशिंग करेंगे। आप इन गर्म मालपुओं पर ठंडी ठंडी रबड़ी डालकर भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा जूसी बने हैं। आप इन यमी से मालपुओं को इस नवरात्र से ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये रेसिपी यदि आपने बनाई है तो कैसी बनी और टेस्ट में कैसी लगी। रेसिपी बनाकर आप मेरे Instagram अकाउंट पर उसका फ़ोटो शेयर कीजिए। अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय श्री श्याम जी।